जय हिंद फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में क्वेश्चन आंसर करेंगे ऑन डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा जम्मू कश्मीर की। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, the name Bandipora originate from. जो नाम है बांडीपुरा ये कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है? कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है? बंदेपुर। कहाँ से ओरिजिनेट हुआ है? बंद ए पुर, बंदेपुर, जहाँ बंद ऑफ बुलर, एज बंद ऑफ बुलर, बंद ऑफ बुलर, ठीक है। जो ये बांडीपुरा का नाम है बंद ए पुर या बंद ऑफ बुलर, जो बांदीपुरा की लोकेशन है ना जोग्राफिकली, वो थ्री साइड माउंटेन से कवर है और फोर्थ साइड पे बुलर लेक है, ठीक है। और ये ऐसे माना जाता है कि बंदेपुर जो नाम है वहाँ का एक लोकल म्यूजिक, लोकल बैंड्स है बंद अपुर, वहाँ से लिया गया है, ठीक है। और इसे कश्मीर, कश्मीर, कश्मीरी में, कश्मीरी में बंद का मीनिंग क्या है? इन कश्मीरी जो बंद का मीनिंग है वो क्या है? बंद मीन्स, बंद का मीनिंग क्या है? बायोत। क्या मीनिंग है? बायोत, ठीक है, याद रखना इसको। Next question number second, Bandipora carved out from which of the district of Jammu and Kashmir. जो बांडीपुरा है किससे अलग, कौन सी डिस्ट्रिक्ट से अलग किया गया है? कौन सी डिस्ट्रिक्ट से अलग किया गया है? बारामूला से। बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट कौन सी डिस्ट्रिक्ट से अलग किया गया है? बारामूला से, ठीक है। Next question number three, which of the largest fresh water lake in India. India की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? इंडिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है? वुलर लेक। कौन सी है? Wular lake. Fresh water lake कौन सी है इंडिया की? Wular lake. Next question number four, which of the park is situated in district Bandipora. कौन सा पार्क है जो डिस्ट्रिक्ट बांडीपुरा में सिचुएटेड है? कौन सा पार्क है? निशात पार्क। कौन सा है? निशात पार्क। ये बना कब था? 1954 में। कब बना था? 1954 में। किन्होंने बनाया था? किनकी सुपरविजन में बना था? Under, under the supervision of, under the supervision of Bakshi Ghulam Mahmood. Bakshi Ghulam Mahmood, ठीक है, याद रखना ये गुलाम महमूद, महमूद।
Next question number five, which of the district is famous for three A's? कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जो फेमस है थ्री ए के लिए, ठीक है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट है? Bandipora district ही है, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन JKSSB के द्वारा पूछे ही जाते हैं, ठीक है। Bandipora district, थ्री ए का मीनिंग क्या है? पहला ए आ गया आलम, क्या आ गया? आलम, अलीम, ठीक है। अलीम का मतलब होता है नॉलेज, अलीम का क्या मीनिंग है? नॉलेज, अलीम का मीनिंग आ गया नॉलेज। दूसरा ए क्या है? अदाब, अदाब का मीनिंग क्या है? गुड हैबिट्स, गुड हैबिट्स साथ में लिटरेचर, लिटरेचर। थर्ड ई है आब, थर्ड ई है आब इन पानी, वाटर, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the district is famous for three A? Bandipora. Alim, knowledge, अदाब, गुड हैबिट्स, लिटरेचर, आब, water. Next question number six, which of the lake is designated as Ramsar site in Jammu and Kashmir UT? कौन सी लेक है जिसे डिजाइनेटेड किया था रामसर साइट जम्मू कश्मीर की? कौन सी लेक है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। वुलर लेक, कौन सी लेक है जिसे रामसर साइट बनाया गया था? वुलर लेक। ये वुलर लेक रामसर साइट कब बनी थी? ट्वेंटी थर्ड मार्च को। कब बनी थी? ट्वेंटी थर्ड मार्च 1990 को, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन JKSSB के द्वारा पूछे ही जाते हैं, ठीक है। आप इस वीडियो को दो तीन बार रिवाइज़ कर लेना ताकि ये क्वेश्चन आपके माइंड में परमानेंटली फिक्स हो जाए, ठीक है। इन क्वेश्चनों से आप JKSSB के जितने भी आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होंगे उनमें आप अच्छा स्कोर कर पाओ, ठीक है। Next question number seven, Bandipora carved out from Baramulla. जो Bandipora district थी, बारामूला डिस्ट्रिक्ट से अलग हुई थी, वो कौन सी डेट को हुई थी? टू हंड्रेड सेवन एडी, ठीक है, two thousand seven AD. Next question number eight, Wular lake has a small artificial island in its centre called as. Wular lake में एक सेंटर में आर्टिफिशियल आइलैंड बनाया गया है, ठीक है, वो कौन सा है? कौन सा है? क्या नाम है उसका? जना लेक। कौन सा लेक है? आइलैंड है जना लेक, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। जना लेक किन्होंने बनाया था ये? ये बनाया गया था जैन उल आबदीन के द्वारा, जैन उल आबदीन के द्वारा बनाया गया था artificial island on Wular lake. ये कब बना था? In fourteen fourteen, in fourteen forty four A D में, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Next question number nine, Habba Khatoon peak and Razdan top situated in. Habba Khatoon peak और रजदान टॉप कहाँ पे सिचुएटेड है? ये Bandipora district में ही है। हब्बा खातून पीक और रजदान टॉप कहाँ पे है? Bandipora district में ही है। बांडीपुरा में कहाँ पे है?
गुर्ज, गुर्ज वैली में, ठीक है, गुर्ज वैली में, गुर्ज वैली में, गुर्ज वैली में है Bandipora district में। खब्बा खातून पीक और Razdan top situated in Bandipora district, Gurez valley. Next question number 10, Bandipora is the location of forest training and research institutes established in. Bandipora को कब ये लोकेशन एस्टैब्लिश, Bandipora ऐसी लोकेशन कब एस्टैब्लिश हुई थी फॉरेस्ट ट्रेनिंग के लिए और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स के लिए, कब हुई थी एस्टैब्लिश ये? 1911 एडी, 1911 एडी, 1911 एडी में, ठीक है। Next in question number 11, in ancient times Wular lakes was also called, important question है ये भी। पुराने ज़माने में वुलर लेक को और किस नाम से जाना जाता था? महापद्मसर, महापद्मसर, ठीक है, महा, महापद्मसर, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुराने ज़माने में वुलर लेक को किस नाम से जाना जाता था? महापद्मसर, ठीक है। Next question number 12, which of the hydro power project situated in Bandipora district? कौन सा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट है जो Bandipora district में है? Kishan Ganga hydro power project, Kishan Ganga, Kishan Ganga hydro power project, hydro power project, Kishan Ganga hydro power project कहाँ पे है ये? Bandipora district में। वुलर लेक का एनिशिएंट में नाम क्या था? महापद्मासर, ठीक है। और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कौन सा है Bandipora district में? Kishan Ganga hydro power project. Next question number 13, Chota Amarnath is sacred place of Hindu situated in which district of Jammu and Kashmir? जो छोटा न-, आ, छोटा अमरनाथ एक प्लेस है हिंदूज के लिए फेमस इंपॉर्टेंट प्लेस है, वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है जम्मू कश्मीर की? Bandipora district में ही है। कहाँ पे है? Bandipora district में। बांडीपुर में कहाँ पे है ये केव? जो गुफा है ये सिचुएटेड है केव इन डेंस फॉरेस्ट, घने जंगलों में, किसके? अराइन विलेज के, अराइन विलेज के डेंस फॉरेस्ट में सिचुएटेड है, ठीक है। Next question number 14, Tulbul navigation project was built on which lake? जो तुलबुल नेविगेशन प्रोजेक्ट है ये कौन सी लेक पे बनाया गया है? Tulbul, uh, navigation project was built on which lake? Wular lake. Important question है ये भी। Tulbul navigation project was built on which lake? Wular lake. Wular lake का एंशिएंट नेम क्या था? महापद्मासर, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वुलर लेक को रामसर साइट भी बनाया गया था। रामसर कब साइट कब बनाया गया था? 23 मार्च 1990 को। Next question number 15, Bandipora is also known as, Bandipora को और किस नाम से जाना जाता है? बांडीपुरा को और किस नाम से जाना जाता है? Bandipora district है और उसे किस नाम से जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। ये गेटवे है सेंट्रल एशिया का। क्या किस नाम से जाना जाता है? गेटवे ऑफ सेंट्रल एशिया, रास्ता है सेंट्रल एशिया की तरफ, ठीक है, गेटवे टू सेंट्रल एशिया, ठीक है। अब जो बांडीपोरा ना, ये कनेक्ट करता है, बांडीपोरा क्या करता है? कनेक्ट करता है। Bandipora was connected, connected, connecting link, ठीक है, connecting link between northern, north and central Asia, north and central Asia, central Asia को कनेक्ट करता है by silk route. Important question है ये, ठीक है, याद रखना। बांडीपोरा डिस्ट्रिक्ट को और किस नाम से जाना जाता है? गेटवे टू सेंट्रल एशिया, ठीक है, ये कनेक्ट करता है नॉर्थ और सेंट्रल एशिया को बाय सिल्क रूट से, ठीक है। ऐसे gateway to Central Asia Ladakh को, लद्दाख को भी कहा जाता है, ठीक है। Next question number 16, which of the conservation reserve situated in Bandipora district of J and K UT? कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व सिचुएटेड है बांडीपोरा डिस्ट्रिक्ट की जम्मू कश्मीर की? कौन सा कंजर्वेशन रिजर्व है? <clears throat> उस कंजर्वेशन का रिजर्व का नाम क्या है? Ajas conservation reserve, Ajas, Ajas conservation, conservation, Ajas conservation reserve, Ajas conservation reserve, ठीक है। Next question number 17, Kishan Ganga river is a tributary of river. जो किशन गंगा रिवर है किसकी ट्रिब्यूटरी है? किशन गंगा रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? झेलम रिवर की। किसकी ट्रिब्यूटरी है? झेलम रिवर की, झेलम रिवर, ठीक है। Next question number 18, great historian Hasan Khulami belongs to which of the district of Jammu and Kashmir? एक ग्रेट हिस्टोरियन रहे हैं हसन खुलामी, किस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं? ये भी बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं, बांडीपुरा, बांडीपुरा डिस्ट्रिक्ट से। Next question number 19, main source of water for Wular lake. कौन सा है मेन सोर्स वाटर, वाटर का वुलर लेक है? कौन सा है? झेलम रिवर ही है, ठीक है, Jhelum river main source of Wular, main source of water for Wular lake Jhelum river. Next question number 20, a small village in which district of J&K is the first remote village in India to be able to immunize 100% of its adult population? कौन सा एक छोटा सा विलेज है डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरा या डिस्ट्रिक्ट कौ-, कौन सी डिस्ट्रिक्ट ऐसी जम्मू कश्मीर की जिसे वो विलेज इंडिया का पहला ऐसा विलेज बना है जिसे हंड्रेड परसेंट इम्यूनाइज कर दिया है अपनी अडल्ट पॉपुलेशन को। किस, कौन सी डिस्ट्रिक्ट है वो? Bandipora district है। कौन सी डिस्ट्रिक्ट है? Bandipora. Bandipora district का कौन सा विलेज है? Bandipora district. कौन सा विलेज है? वियन विलेज। कौन सा विलेज है? वियन विलेज। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, ये भी करंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। Next question number twenty one, Kishan Ganga river originates from. जो किशन गंगा रिवर्स है ये कहाँ से ऑरिजिनेट हुई है? कहाँ से ऑरिजिनेट हुई है? गुज से, ठीक है। कहाँ से ऑरिजिनेट हुई? गुज से, ठीक है। Next question number twenty two, the Sanskrit name of Wular lake. जो संस्कृत नाम है बुलर लेक का वो क्या है? Sanskrit name of Wular lake, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले हमने किया कि एनिशियंट टाइम में बुलर लेक को किस नाम से जाना जाता है? महापद, महा, महा, महापद्मासर, ठीक है। और अब क्या है, संस्कृत नेम क्या है बुलर लेक का? उलोलो, ठीक है, उलाला, ठीक है, उलोलो। इसका मीनिंग क्या है? Stormy waves, stormy waves, important question है ये, ठीक है। संस्कृत नेम बुलर लेक का उलोलो, ठीक है। ये थी आज के question answer on district Bandipora पे। I hope video आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। आने वाले जितने भी JKSSB के एग्ज़ाम होंगे आप उनमें अच्छा स्कोर कर पाओ। अ, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से, अ, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you very much.